दोस्तों तुम्हें पता है पिछले वेकेशन में हमारा पूरा परिवार मक्सुटा के मौंटन पर गया था वहाँ हमने बहुत ही टेस्टी खाना खाया हमने खाई धेर सारे स्टीन मश्रूम्स, ग्रिल मश्रूम्स, मश्रूम राइस और मश्रूम सूप वहाँ पर खूफ सारे मश्रूम्स के डिशिस थे, मैं तो सारे खा भी नहीं पाया उन मश्रूम्स को सीधे खेतों से लाया गया था उनका रंग और उनकी खुश्बू तो कमाल की थी तुम लोगों को वहाँ एक बार जरूर जाना चाहिए पर शायद वहाँ पर जाना तुम लोगों के बस की बात नहीं क्योंकि वहाँ जाने में बहुत सारों से लगते हैं इसलिए तुम लोग तो वहाँ पर नहीं जा पाओगे तुम लोग इसी मैदान में खेलते रहना वैसे दोस्तों वहाँ पर जाना सब की किस्मत में नहीं होता मेरा मतलब है जैसे की तुम लोग यह कोई नहीं बात नहीं है पर सीनियों की बड़ी-बड़ी बाते सुनकर बड़ा घुस्सा आता है और मुझे जलन होती है ओ हाँ मैं डोरी मॉन से बात करूँगा और मुझे यकीन है कि डोरी मॉन भी अपनी पॉकेट से मश्रूम नहीं निकाल पाएगा वैसे मैं आज तक उस चका कभी नहीं गया देखो मजाग मत करो मैं वहाँ गया तो मैं जरूर सबसे बड़ी मच्छी पकलूँगा इतने उदास क्यों लग रहे हो नोबिता ये नामुम्किन है क्या नामुम्किन है कुछ भी नहीं चलो ठीक है बड़े अजीब लोग है सब क्या बात है डैड डोरे मॉन अब मैं तुम्हें क्या बताऊँ मेरे ओफिस के एक दोस्त ने मुझसे कहा कि मैंने इतनी बड़ी मचली पकड़ी है मैंने उससे कहा कि वो ऐसे ही डिंगे मार रहा है उसने मुझे सुबूत के तौर पर उस मचली का फोटो दिखाया उसका कहना है कि वो फिशिंग मुझसे भी अच्छी तरह से कर सकता है उसने मुझे उस मचली से भी बड़ी मचली पकड़ कर दिखाने की चिनौती दी है अरे वो डिंगे मारता रहा और मैं सुनता रहा वैसे अगर मैं चाहूं तो उससे भी बड़ी मचली पकड़ सकता हूँ समझे पर क्या है मेरे पास वक्त नहीं है अब डॉरेमोन तुम मेरी बात को समझने की कोशिश कर रहे हो ना उसने मुझे इस बात की चिनोती कैसे दी डाट यह नजदी की एक पिश पॉंड है ओहो तुम मेरी बात को समझते क्यों नहीं नॉबीता बड़ी मचनियां सिर्फ नदी में ही पकड़ी जा सकती है समझे तुम ओ अच्छा मेरे पास जील और नदी दोनों है डाट क्या सच में जड़ा एक मिनट रुकिए मैं आपको अभी दिखाता हूँ मिनियेचर गार्डन सीरीज माउंटें स्ट्रीम आखिर तुम इस मिनियेचर गार्डन से करने क्या वाले हो अभी बताता हूँ डाट स्विच को ओन करते ही पानी का सर्क्यूलेशन शुरू हो जाता है जिससे एक माउंटें स्ट्रीम तयार हो जाती है अब मैं इस पानी में छिड़ पूंगा कुछ इंस्टेंट हाचिंग मिनियेचर फिशेक्स जो कुछ ही देर में हाच हो जाएंगे ये लो अब वक्त हो गया है अब ये फिशिंग के लिए तयार है ठीक है डाट अब आप भी तयार हो जाएए अब जादिल दीजी डाट हाँ पर मुझे फिशिंग के लिए तयार होने की क्या दरूरत है अब आप अपने जूते पहन लीजिए आप तयार है स्मॉल लाइट समझ गया तुमने डाट को छोटा कर दिया दाकि वो मिनियेचर माउंडन स्ट्री में फिशिंग करने जा सकी बिल्कुल सही कहा अफो ये सब क्या है मैं तो भीग गया हूँ मुझे ज़रा आराम से नीचे उतारना था तुमने तो कहा ता यहां बहुत सारी मचलिया होंगी पर यहां तो अरे ओ ओ ओ एट सारी मचलिया है तुमने देखा डाट कितने खुश है हाँ डॉर क्लाइंबिंग प्राकिस के लिए भॉकी माउंटें होते हैं स्कीन तो पर किस लोब पर की जाती है और हाइकिंग के लिए बच्चे माउंटेंज पर जाते हैं सर्वाइवल स्किल्स के लिए भी माउंटेंज होते हैं और कई तरह के माउंटेंज होते हैं सुनो डो रीमॉन, मैं तुमसे एक बात पूछना चाता हूं क्या कोई mixroon का माउंटेंज भी होता है होता है सब्सक्राइब अब तुम क्या करोगी अच्छा सुनो नोबिता मैं तुम्हें बताता हूँ पहले मुझे मश्रूम के बीच बिखेडने होंगे इस तरह और फिर हमारे स्पेशल संडे फार्मिंग सेट से हमारे पास कुछ खास चीज है मिनियेचर सान लॉंचर और एक ट्यूब में बादल तुम इनकी साथ क्या करोगी थोड़ा सा सब्र करो यह देखो सब तयार है नोबिता अब हम लॉंच करने वाले हैं संड अब हम इसे देंगे काफी सारी धूप और बारिश और फिर तुम देखना नोबिता करीब दस मिन्टों में मश्रूम सुगने शुरू हो जाएंगे जोरी मोल क्या मैं शिजूका और बागी दोस्तों को बुला लाओं हाँ जरूर बुला लाओं मैं उन्हें ले आता हूँ जोरी में जर्मक्तों मैं जर्मक्तों को बुला लाओं मैं इस कना लाओं है क्या हम सारे मश्रूम्स तोड़कर खा सकते हैं मुझे तो यकीन है नहीं हो रहा नोबिता मैं सच कह रहा हूँ आओ तुम खुद ही देख लो है नोबिता शिजुका तुम दोनों कहा जा रहे हो क्या सचमुष नोबिता मैं भी आना चाहता हूँ हलो आंटी हलो बेटा हमें बताओ मश्रूम्स कहा पर है चलो हम शुरू हो जाएं हमें इस मांटेन पर जाना है अब तुम सब पहनलो अपने अपने बैंबू कॉप्टर्स देखो शिजुका मुझे कितना बड़ा मश्रूम्स मिला हे नोबिता देखो यहाँ पर कितने बड़े मश्रूम्स हैं चिजुका अब वहाँ जाकर देखते हैं अच्छो ठीक है जड़ा मेले रुको तो सही जुल्दिया बढ़िया लगता है हमारे अहां सारा समान अच्छी को आले की का होता है यह निंचे आपका समान शुक्रिया आईए मैडम चार क्रोकेट्स थाइक्च्यू मैडम आज मश्रूम्स बहुत सस्ते बिक रहे हैं और बहुत बढ़िया भी है आप लेना चाहेंगी आथ हाजार रुपए यह तो बहुत वाजिब दाम है मैडम आप खरीद लो क्यों नहीं यह है तो बहुत ही सस्ते पर मैंने किसे और दिन खरीदना चाहूंगी चलती हूँ वाँ देखो मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला यहाँ पर कितने सारे मश्रूम्स है पर मेरा बासकर तो फॉल हो गया है देखो मैं कितने सारे मश्रूम्स ले आया हूँ मेरे ख्याल से आज के लिए बहुत हो चुका और मश्रूम्स के लिए हम यहाँ फिर दोबारा आ जाएंगे ठीक है मुझे लगता है कि हमें इन मश्रूम्स को ताजा ताजा टेस्ट कर लेना चाहिए एक दिन मैं तब तक मश्रूम्स खाऊंगी जब तक मैं उनसे उप ना जाऊं पर अगर कीमत यूँ ही बढ़ती रही तो अरे शिजुका और बाकी सब अब तक गए नहीं अरे ये क्या ये खुश्बू क्या ये मश्रूम्स की खुश्बू है ये खुश्बू तो ऊपर से आ रही है कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही ये कैसे हो सकता है मुझे जल्दी से चल कर डिनर की तैयारी कर लेनी चाहिए मेरी खयाल से अब हम इसे खा सकते हैं मला गया क्या खुश्बू है रंग भी बढ़िया है बहुत टेस्टी है अरे वाह मज़ा आ गया तुमिती जल्दी में मत खाऊ नो बिता चोड़ो ना यार खाने की दूँ ये अब तयार नहीं हुआ है जियान अब सब्र करो चलो आप वापस चलते हैं चलो ऐसा करते हैं घर चलतकर मॉम को सर्प्राइज कर देते हैं चलो ठीक है इन्हें घर ले जाने में कितना मज़ा आएगा इतने सारे मश्रूम्स देखकर मेरी मॉम तो चौकर बेहोश हो जाएंगी बिग लाइट की मदद से हम फिर से अपनी ओरिजिनल साइस के हो जाएंगे अच्छा आँटी अब हम लोग घर जा रहे हैं अच्छा हम जा रहे हैं दोबारा आना तुम दोनों का शुक्रिया फिर मिलेंगे जब मन करें आ जाना डोडी मोन क्या डाट में कोई मश्ली पकड़ी होगी आओ देखते हैं हे सुनियो हाँ हाई जियान हाई शिजूका तुम दोनों इस वक कहा पर जा रहे हो जरा इन्हें तो देखो अच्छा तो ये मामूली मश्रूम्स हैं हे बेवकूफ क्या ये तुम्हें मामूली क्वालिटी के लगते हैं हाँ मतलब ये अठी क्वालिटी के हैं हाँ बिल्कुल हम इन मश्रूम्स को मच उटा के माउंटेन से लाए हैं क्यों शिजूका ठीक हाना हाँ जियान तुम बिल्कुल ठीक है रहे हो फिर मिलते हैं सुनियो अच्छा तो हम चलते हैं चाहो तो एक लेलो सुनियो लकील नहीं होता मैं बहुत सालों से फिशिंग कर रहा हूँ पर इतनी सारी मचलिया मैंने पहले कभी नहीं पकड़ी ये तो बहुत अच्छी बात है ये तो सब डोरेमोन का कमाल है अब मैं अपने दोस्तों के सामने सर उठा कर जा पाऊंगा हाँ डैज आउ मॉम के लिए भी ले चलते हैं हाँ अच्छा एडिया है हमारे लिए भी अरे सुनती हो कहिए मॉम डिनर का वक्त हो गया है अरे पर आप सब इस तरह से मुस्कुरा क्यो रहे है ये देखो ये सब क्या है मुझे तंग मत करो मैं बहुत बिजी हूँ ये ये तो ये मश्रूम और मचलिया अरे ये कैसे हो सकता है मॉम मुझे चाहिए मश्रूम राइस और मश्रूम सूप ठीक है और मुझे पसंद है स्टीम मश्रूम ग्रिल्ड मश्रूम और ग्रिल्ड फिश ठीक है ना नहीं ये नहीं हो सकता ये तो बिल्कुल एक सपना सा लगता है लेकिन ये सपना नहीं है मुझे तो यकीन ही नहीं होता ये बिल्कुल नहीं हो सकता अरे मैंने खुद इन मचलियों को पकड़ा है नहीं नहीं आप इतनी सारी मचलिया पकड़ ही नहीं सकते तुम विश्वास तो करो इसमें उनका कोई दोश नहीं है हाँ बेल्कुल